सो, जैसा कि आप जानते हैं कि भारत विश्व की दूसरी सबसे बड़ी जनसंख्या है। पहले नंबर पर चाइना और दूसरे नंबर पर भारत। आज हम बात करेंगे जनसंख्या के जनगणना से संबंधित कि आखिर जनगणना के पीछे या फिर कह सकते हैं जनगणना में होने वाली देरी के पीछे का कारण क्या है और हमारे लिए जनसंख्या इतना महत्वपूर्ण क्यों है, जनसंख्या की जनगणना हमारे लिए महत्वपूर्ण क्यों है। नमस्कार, मेरा नाम रोहित कुमार, Tarun IAS के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। द हिंदू का मोस्ट इंपॉर्टेंट एक आर्टिकल है, उस आर्टिकल पर हम आज बात करने वाले हैं। The article avoid further delay in conducting the census. तो आखिर क्यों भारत के अंदर में, क्योंकि आप सभी को पता होगा कि हर दस साल पर भारत के अंदर में जनसंख्या का जनगणना होता है। जनगणना क्यों होता है यह भी बहुत महत्वपूर्ण बातें हैं। जैसा कि अभी जानते हैं कि हाल फिलहाल की अगर बात करें तो हमारी सरकार ने जो कि दस साल में होने वाली जो जनगणना है, जिसे आप decennial Census कहते हैं, जो कि दो हज़ार इक्कीस में होने वाला था, वो डिले हो गया। अर्थात आप कह सकते हैं कि वो देरी हो गई। देरी होने के पीछे कारण है, कहा जाता है कोविड नाइनटीन। लेकिन ऐसा भी कहा जाता है इसके अंदर में अगर हम बात करें कि एक जुलाई दो हज़ार तेईस को अगर हम कहा जाए यहां पर, तो ये दो हज़ार तेईस सितंबर दो हज़ार तेईस में एटलीस्ट मुझे लगता है इन राइटर को कि भाई ये जनगणना जो है किए जाएंगे। So it was intended to conducted between दो हज़ार बीस इक्कीस में होने वाला था, लेकिन कोविड नाइनटीन फैलने के कारण जो है जनसंख्या का जनगणना नहीं हुआ। और ये शुरू होने वाला है कब से भाई? So till at least September twenty twenty three से it's inform to a state that administrative boundary को कि भाई आपको एक जुलाई दो हज़ार तेईस से ये सारी चीजें जनसंख्या से संबंधित जो है सामग्री, जो भी आप जनसंख्या को या जनगणना में जो चीजें प्रयोग करते हैं उसकी शुरुआत करने की आवश्यकता है। मतलब सितंबर दो हज़ार तेईस से भारत देश के अंदर में फिर से जनगणना शुरू होगा और देखेंगे कि भारत क्या सच में चाइना से आगे निकल गया या फिर अभी भी चाइना के पीछे है। अब यहां पर सवाल है कि भाई जनसंख्या हमारे लिए बहुत ही बड़ी मुद्दा है। Avoid the further delay conducting the census, जैसा कि द हिंदू का न्यूज था, इस पर हम बात करते हैं, चर्चा करेंगे। सबसे पहले बैकग्राउंड के बारे में बात करेंगे कि सबसे पहले भारत के अंदर में जनसंख्या का जनगणना कब हुआ था।
दरअसल Census के अगर हम इनोमरेशंस की बात करें, जनसंख्या भारत देश में जनसंख्या की जनगणना की बात करें तो हर 10 साल पर भारत के अंदर में जनसंख्या का जनगणना किया जाता है। आपका registrar of general and census commissioner के द्वारा, कमिश्नर ऑफ इंडिया के द्वारा होता है, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर में आता है। आपको याद रखना चाहिए, प्रश्न पूछ सकता है कि भाई जनसंख्या का जनगणना जो है किस मंत्रालय के थ्रू होता है, तो ये होता है आपका मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर अर्थात गृह मंत्रालय के अंडर में आने वाली जो Census कमिश्नर ऑफ इंडिया और registrar general of office of registrar general के द्वारा होता है। हर 10 साल पर होता है। इसके अंदर में डेमोग्राफी, जिसको कहते हैं डेमोग्राफी और वेरियस socio-economic पैरामीटर इसमें मेजर किए जाते हैं। इस जनसंख्या के दौरान, इस जनगणना के दौरान बहुत सारे ऐसे पैरामीटर्स हैं, खास करके शिक्षा के बारे में पता किया जाता है कि भारत में कितनी शिक्षा दर है, ग्रोथ हुआ है या घटा है। ये पता किया जाता है कि भाषा भारत में कितने लोग हिंदी भाषा बोलते हैं, कितने लोग तमिल बोलते हैं, कितने लोग तेलुगु बोलते हैं, कितने लोग जो है उड़िया बोलते हैं। आप सभी को पता है कि भारत में भाषा विविधता है, तो इससे ये पता होता है कि भाई कौन सी भाषा कितने बोले जाने वाले लोग हैं, वही इसी प्रकार से कितने लोग मैरिजेस विवाहित हैं और कितने लोग अविवाहित हैं, कितने लोगों के कितने संतान हैं, यहां तक कि फर्टिलिटी के बारे में पता होता है, डिसेबिलिटी के बारे में पता किया जाता है कि भारत के अंदर में कितने दिव्यांग लोग हैं, है ना। साथ साथ में पेशाओं के बारे में पता किया जाता है कि भारत में बेरोजगारी कितना है, रोजगार कितना है, और साथ में और प्रत्येक के माइग्रेशंस के बारे में बात किया जाता है कि भारत के अंदर में एक स्थान से दूसरे स्थान पर कितने लोग पलायन किए हैं। तो एक तरीके से सामाजिक आर्थिक socio-economics पैरामीटर को भी इसके जनसंख्या के जनगणना के साथ साथ उसको मेजर किए जाते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें भारत के अंदर में, तो सबसे पहले जनगणना की शुरुआत, जनसंख्या की जनगणना की शुरुआत जो है भारत के अंदर में ब्रिटिश के दौरान में हुआ था। ब्रिटिश वायसराय हुआ करते थे जिनका नाम था लॉर्ड मायो। लॉर्ड मायो ने 1872 में पहली बार भारत के अंदर में जनसंख्या का जनगणना करवाया था। इनके पीछे मकसद कुछ अलग थे। उस वक्त आप कह सकते हैं कि अंग्रेजों की जो मकसद जो था जनसंख्या के जनगणना के आधार पर कि भारत में कितने मुस्लिम हैं, कितने हिंदू हैं, क्योंकि उनका मेन मकसद था कि भारतीयों पर राज कैसे किया जाए, और राज करने के लिए एक डेटा आकलन का होना जरूरी है, कितने ब्रिटिशर्स ऑफिसर्स लगेंगे या आप कह सकते हैं कि साथ-साथ में कितने बजट भी होंगे। तो एक तरीके से मायो का एक अपना पॉइंट था। लेकिन बाद में चलकर जनसंख्या जनगणना जो है हमारे लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण हो गया। आज के संदर्भ में बात करें तो जनसंख्या जनगणना के पीछे कई कारण हो सकते हैं, सरकार को काफी मदद मिलते हैं। तो पहली बार जो जनसंख्या का जनगणना है आपको नाइनटीन, आपको 1872 में लॉर्ड मायो के द्वारा उस समय के वायसराय हुआ करते थे, उनके द्वारा किया गया। बाद में पूरी तरीके से अगर बोले सिस्टमैटिकली लगातार एक बेहतर पैटर्न के बेस के आधार पर अगर बात किया जाए तो भारत के अंदर में जनसंख्या की जनगणना की शुरुआत 1881 से होती है। मतलब 1881 से सिस्टमैटिकली तौर पर भारत की जनसंख्या की जनगणना होती है ये भारत के अंदर में। बाद में 2021 में अगर हम बात करें कि जो होने वाली जनसंख्या की जनगणना है, ये 2021 की जनसंख्या की जनगणना ये 15वीं होगी आपका, मतलब 15। अगर पहली प्रश्न पूछा जाए तो आप बोल सकते हैं कि भाई पहली सिस्टमैटिकली Census जो है भारत के अंदर में 1881 में हुआ था। इस साल जो 2021 की जो Census जनगणना है वो 15वीं होगी, फिफ्टींथ होगा। और ये दो फेज में कंडक्ट किया जाएगा, ये सबसे महत्वपूर्ण बात है, दो फेज में कंडक्ट किया जाएगा। पहला फेज होगा हाउस लिस्टिंग के बेस के आधार पर और दूसरा होगा पॉपुलेशन इनोमरेशंस के आधार पर, जनसंख्या के जनगणना के बेस के आधार पर। तो हाउस लिस्टिंग, कितने घर और कितनी जनसंख्या, ये दो फेज में होने वाला। सबसे पहली पॉइंट ये है कि इस साल जो जनसंख्या की जनगणना है, एक प्रॉपर तरीके से आप कह सकते हैं कि जनता खुद अपने स्वयं से इस जनगणना को करेगी, इसीलिए इसको सेल्फ एनोमरेशंस कहा जा रहा है। सेल्फ एनोमरेशंस के लिए पब्लिक ने को एक फैसिलिटी एक तरीके से प्रोवाइड की है सरकार ने, और इसके लिए एक स्पेशल मोबाइल ऐप लॉन्च किया जाएगा सरकार के द्वारा, और इस ऐप के माध्यम से डेटा का कलेक्शन किया जाएगा। तो मतलब कह सकते हैं कि व्यक्ति अपनी जनसंख्या, अपने घर का जो जनगणना जो है स्वयं अपने मोबाइल या ऐप के माध्यम से कर सकता है, खुद से कर सकता है, इसीलिए इसको सेल्फ एनोमरेशंस भी, एनोमरेशंस भी किया जा सकता है। मतलब कि ये अलाउ होगा कि आप सेल्फ खुद से ऑनलाइन के माध्यम से अपनी संख्या को सरकार के दस्तावेज में गिना सकते हैं, सब मेंशन कर सकते हैं। और ये बहुत अच्छी बात है कि भाई कोई भी घर इसमें छूटे ना, क्योंकि सरकार को अगर एक आंकड़ा, बेहतर आंकड़ा, अगर एक करेक्ट आंकड़ा मिले तो सरकार को प्रोग्राम लॉन्च करने में, स्कीम्स लॉन्च करने में, रिजर्वेशंस में हर तरीके से सरकार को बहुत मदद मिलती है। तो इसीलिए जनगणना हमारे लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हो जाती हैं। अब सबसे पहले यहीं पर हम बात करते हैं, जैसा कि हमने बताया कि क्या सिग्निफिकेंस है जनसंख्या की जनगणना का, सिग्निफिकेंस क्या है, हमारे लिए इतना महत्वपूर्ण क्या है, जनसंख्या का जो डेटा है हमारे लिए इतना महत्वपूर्ण क्या है, या Census हमें किस प्रकार के डेटा प्रोवाइड करवाता है। तो जैसा कि हम सभी जानते हैं कि भाई Census प्रोवाइडेड टू एक population data and characteristic of the housing and आपका एमिनिटीज की बात करता है। इसके माध्यम से जनसंख्या का डेटा प्रोवाइड होगा आपका, प्रत्येक गांव और शहर के कस्बे के हर लोगों की जनसंख्या होगा। इससे क्या होगा कि सरकार को प्रोग्राम फ्रेम करने में, प्रोग्राम लाने में मदद मिलेगी। कितने लोग दबे लोग हैं, कितने कुचले लोग हैं, कितने गरीब हैं, कितने अमीर हैं, है ना, कितने व्यवसायी हैं, कितने और अनएम्प्लॉयड हैं, एक करेक्ट डेटा सरकार को मिलेगा इससे, है ना। इससे क्या होगा कि जो अब जो समाज, जो सेक्शंस को अपलिफ्ट करना है, जो सेक्शंस को आगे की ओर ले जाना है, इसमें सरकार को काफी इन चीजों में मदद मिलेगी, है ना। तो इसके माध्यम से इसीलिए सैंपल सर्वे ये बहुत महत्वपूर्ण होता है। Census डेटा के माध्यम से इस बात का हम डिटरमाइन करते हैं कि एससी एसटी के लिए, जैसा कि हमारे देश में रिजर्वेशंस का प्रावधान है, चाहे शेड्यूल्ड कास्ट के लिए, शेड्यूल्ड ट्राइब्स के लिए, तो उनके लिए करेक्ट डेटा होगा कि भाई पार्लियामेंट में एससी एसटी के लिए कितनी सीट को रिजर्व करना चाहिए, तो जनसंख्या के बेस के आधार पर ही होगा, या आप कह सकते हैं कि कॉन्स्टिट्यूएंसी के डिलिमिटेशंस की बात किया जा सकता है, जो विधानसभा के क्षेत्र है उस क्षेत्र को एक्सपांड करना है या रिड्यूस करना है, उसमें विधायकों की संख्या को बढ़ाना है या घटाना है, ये जनसंख्या के माध्यम से ही तो, इसके सर्वे के माध्यम से ही तो पता चलेगा, इसलिए सरकार के लिए महत्वपूर्ण हो जाता है। पंचायत और म्युनिसिपालिटीज बॉडी के अंदर में जो एससी एसटी के लिए सीटों का रिजर्वेशन है, वहां सरकार को मदद मिलेगा, नए नए स्कीम्स लाने में सरकार को मदद मिलेगा, देश की विकास या प्रोग्रेस में सरकार को काफी इससे मदद मिलती है। इसीलिए हमारे देश के अंदर में या किसी भी राष्ट्र के अंदर में जनसंख्या का जनगणना एक महत्वपूर्ण एक भूमिका अदा करती है। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, इस चीजों के लिए सिग्निफिकेंस को हमें समझना चाहिए, है ना। अब थोड़ी सी बात करते हैं प्रश्नों की सिलसिला के फॉर्म में। एक प्रश्न यहां पर कहा जाता है कि why there is the need to freeze administrative boundary की बात करता है। प्रत्येक Census से पहले अगर राज्य को क्या होता है इस बात को प्रोवाइड इंफॉर्मेशन दिया जाता है कि आप तैयार हो जाएं, डिस्ट्रिक्ट को नोटिफाई कर दिया जाता है, गांव को नोटिफाई किया जाता है, टाउन को नोटिफाई किया जाता है, पूरी एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी जो है रजिस्ट्रार जनरल, जनरल ऑफ इंडिया के द्वारा जो है पुलिस स्टेशन, तालुका, तहसील से लेकर हर संस्था जो जुड़ा हुआ एक दूसरे से लिंकेज है, उन सभी को इन्फॉर्म किया जाता है कि देश जो है जनगणना के लिए तैयार है, आप सभी लोग तैयार है, एक भी व्यक्ति न छूटे, हर व्यक्ति का एक दस्तावेज में रिकॉर्ड हो। तो इसलिए ये सरकार ने पहले से ही इन सभी चीजों को इन्फॉर्म किया है और बताया है, है ना। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है इस चीजों से, है ना, ताकि जो एक भी व्यक्ति इसमें न छूटे। थोड़ा सी यहां पर और भी चीजें हैं जिसकी बात करता है कि भाई इम्प्लीकेशंस ऑफ डिले Census. एक प्रश्न ये भी मन में उत्पन्न हो सकता है जब आप मेंस में प्रश्नों को लिख रहे हैं तो कह सकते हैं कि भाई जनसंख्या की जनगणना में डिले के पीछे कारण है, ऐसा डिले हुआ इसके पीछे भी कारण हो सकता, कोविड नाइनटीन ही नहीं और भी कई कारण है इसका। तो ये कहता है कि भाई non ability of reliable data, अगर मान लिया कि ये डिले होता है तो डिले होने से कई मतलब कह सकते हैं कि समस्याएं उत्पन्न हो सकते हैं, एक प्रॉपर डेटा आपको नहीं मिल सकता। कुछ दिन पहले की बात है, द हिंदू में आप जाकर पीछे की वीडियो भी जाकर आप देखेंगे, जनसंख्या से ही संबंधित था, या फिर आप कह सकते हैं कि भारत में हंगर या आप कह सकते हैं ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में हम नीचे जा रहे हैं, या वर्ल्ड हंगर रिपोर्ट में हमारा नीचे जाने के पीछे कारण बताया गया था कि भाई जनसंख्या का प्रॉपर डेटा न होने के कारण सरकार प्रॉपर तरीके से चीजें नहीं कर पाती है। So India has a population projections of a state nations level, but it not feasible to get reliable projections to lower geographical level such as a district और सिटी until आपका, तो ये कहने का मतलब एक non ability of reliable data. दूसरी बात है सैंपल सर्वे का लिमिटेशन भी इसमें एक समस्या उत्पन्न करती है कि एक प्रॉपर एक इंप्रूवमेंट, एक प्रॉपर इंफॉर्मेशन ना होने के कारण एजुकेशन लेवल पता नहीं चलेगा, आपका लिटरेसी पता नहीं चलेगा, इकोनॉमिक एक्टिविटी, माइग्रेशन, इन सभी जितने भी चीज हैं उस पर नहीं पता चलता, जिसका प्रभाव क्या है कि भिन्न भिन्न प्रकार के जो इंपैक्ट ऑफ स्कीम है लाइक स्वच्छ भारत अभियान derived from the sample survey के माध्यम से ही पता चला कि भाई भारत में स्वच्छ सर्वे हो रहा है या नहीं, भारत अभियान हो नहीं रहा है या, या जो भी चीजें है ना। लिटरेसी रेट जो है विलेज का क्या है, प्रोपोर्शनल पीपल तहसील तहसील का क्या है, तो ये सब Census के माध्यम से कि हमारा देश बढ़ रहा है कि घट रहा है, भाई विकास हो रही है या नहीं हो रही है, ये सब तो Census के माध्यम से ही पता चलेगा ना। यहां तक कि अगर हम बात करें रिजर्वेशंस की बात करें 2011 के Census में, यहां Census का मतलब यहां पर डेटा 2011 का डेटा की बात की। अब 2011 से लेकर 2021 में 10 साल हो गए, 10 साल में बहुत चीजें बदली है, जनसंख्या में बदलाव हुआ है। अब सारा डेटा जो, जो भी चीज सरकार प्लान में ला रही है, प्रोग्राम बना रही है, 2011 के ही बेसिस पर ला रही है, तो काफी चीजें जो है गैप देखने को मिलेगा इसके अंदर में, है ना। So census would be continue to use to determine the reservations of seats SC और एसटी इन द लेजिस्लेशन में, है ना। बहुत सारे टाउन पंचायत के अंदर में जो रैपिड बहुत तेजी से चेंजेस आ रहा है, जनसंख्या में वृद्धि आ रहा है यहां पर, लेकिन अभी भी सरकार जो प्रोग्राम है 2011 के बेसिस पर ही कर रही है, तो प्रॉपर तरीके से फ्यू सीट्स रिजर्व होता है वहां पर, हो सकता है बढ़ भी सकता है घट भी सकता है। यहां तक कि डायनेमिक रूरल अर्बन डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें, एग्जांपल के तौर पर कहता है बेंगलुरु म्युनिसिपैलिटी ग्रू 49.3% ड्यूरिंग द 2001-11 के दौरान में बढ़ा बढ़ा था आपका 49.3% पॉपुलेशन ग्रोथ था आपका, है ना। माइग्रेशंस के कारण जो है काफी ग्रोथ हुए हैं। म्युनिसिपल कॉर्पोरेशंस ग्रेटर मुंबई का 11.9%, दिल्ली का 11.7%, चेन्नई का 7% कह सकते हैं much lower than growth rate. तो इन सभी डेटा के माध्यम से ही पता चलेगा, सरकार को जब तक करेक्ट डेटा नहीं होगी तब तक आपको ये चीजें नहीं हो सकती। पीडीएस की बात करते हैं, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सर्विस सिस्टम की बात करते हैं, जो अनाज नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट 2013 के तहत जो है भारत के अंदर में गरीब है या बीपीएल से नीचे वाले लोगों को सरकार जो है 2-3 रुपए अनाज देती है उनके आधार पर। तो फूड ग्रेन जो है सब्सिडी वाला 75% पॉपुलेशन, रूरल पॉपुलेशन और 50% अर्बन पॉपुलेशन को अनाज देना है, लेकिन पॉपुलेशन तो बढ़ गया है ना, गरीबी भी थोड़ी बढ़ी है आपको आधार पर। तो भाई पीडीएस के थ्रू जितने लोगों को मिलना चाहिए उतने लोगों को नहीं मिल रहा है, क्योंकि डेटा अभी भी 2011 के अकॉर्डिंग यूज किया जा रहा है। तो इसमें चेंजेस आपको देखने को मिलता है आपका। फिर भी इंडिया पॉपुलेशन ग्रो टू 137 करोड़ की जनसंख्या भारत देश के अंदर में आज के तौर पर ऐसा माना जाता है, है ना। तो भाई 10 सालों में तो ये 10 करोड़ और भी बढ़ गए, 201 आप कह सकते हैं कि उसके दो एक सौ इकतीस करोड़ हुआ करता था, ये 10-20 करोड़ की जो जनसंख्या बढ़ी है, तो 10-20 करोड़ की जनसंख्या जो है उन सरकारी लाभ से तो पीछे हो जाएगी ना। तो परिणाम ये है कि इसके कारण से काफी सोशल इकोनॉमिक पर प्रभाव पड़ता है, इसलिए सरकार के लिए जनसंख्या का जनगणना समय पर होना बहुत जरूरी है। सरकार इस साल 2023 के सितंबर तक भारत के अंदर में जनसंख्या की जनगणना शुरू कर देगी, ये बड़ा महत्वपूर्ण चीज है। तो इससे संबंधित आर्टिकल था जो कि हमने यहां पर चर्चा किया। हो सकता है इससे मेंस में प्रश्न पूछ ले या आपका प्रीलिम्स में भी प्रश्न पूछ सकता है, लॉर्ड मायो पूछ सकता है, पहला सर्वे के बारे में प्रश्न पूछ सकता है, बहुत सारी चीजें यहां पर हो सकती है। तो ये था इससे संबंधित। मिलते हैं फिर से दूसरे वीडियो में। सो आज के लिए इतना ही। So thank you very much. बाकी इस चैनल पर बने रहें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें, इसके बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आपको नोटिफिकेशंस मिलता रहे। So thank you very much, धन्यवाद।